हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत ही अच्छे, ज़्यादा अच्छे होंगे। तो आज है ग्यारह तारीख और यहाँ पे पेंटिंग का काम चल रहा है मेरे यहाँ। जैसा कि मैंने बताया था मेरे यहाँ काम चल रहा है। तो इधर साइड ये वाइट दीवार हम लोग कर रहे हैं। यहाँ पे ब्लू थी तो इसको वाइट में कन्वर्ट कर रहे हैं। सोच रहे हैं कि वाइट में कर देते हैं तो कैसा लगेगा देखते हैं। तो वो दो कोट करनी पड़ेगी क्योंकि सिंगल कोट करने से नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे डिस्टेम्पर जो कलर आता नहीं है वो पेंट यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। तो पहले सिंगल कोट कर रहे हैं, उसके बाद फिर डबल कोट कर देंगे। तो वाइट कलर हम लोगों ने सोचा है यहाँ पे करने के लिए। तो यहाँ पे मेरे हस्बैंड जी कर रहे हैं कलर और नीचे साइड हम लोग कर देंगे कलर। तो इस तरीके से हम लोग खुद ही से करते हैं और हम जा, आ जाते हैं किचन में। जी हाँ, सुबह का खाना बनाने के लिए। तो यहाँ कढ़ाई में मैंने डाला है दो चम्मच घी और उसके बाद यहाँ पे सेवैया बनाने का मन था। इन्होंने कहा कि कल का दूध बचा हुआ है और ज़्यादा फ्रिज में बच गया था, तो हम लोगों ने कहा कि थोड़ा सा सेवई बच गई है महीन वाली, आधा पैकेट। तो मैंने कहा लाओ इसी को बना लेते हैं। तो यहाँ सेवैयों को इस तरीके से तोड़ लेंगे। तो ये जो दस रुपये वाला पैकेट होता नहीं है, वही वाली सेवई यहाँ पे बना रहे हैं हम लोग। तो जब हमारा घी गर्म हो जाएगा तो उसमें सेवई डाल के इस तरीके से हमें भून लेना है। ज़्यादा देर नहीं भूनना है, लगभग पाँच मिनट में आपकी सेवइयाँ अच्छे से भुन के हो जाती है रेडी। तो एकदम स्लो फ्लेम पे नहीं भूनना है, मीडियम आंच पे आप करिए और आपकी फटाफट से सेवइयाँ भुन के हो जाती हैं रेडी और बहुत अच्छी लगती है। जस्ट लाइक अ सूत फेनी जो होता नहीं है वैसा टाइप का टेस्ट आता है एकदम महीन वाली सेवई में। तो यहाँ पे दूध हमने बॉईल कर लिया है और यहाँ पे मैंने मेवा काट के रखा है जिसमें गड़ी है, थोड़े से किशमिश है, किशमिश लास्ट में डालूँगी, बादाम और काजू है थोड़े बहुत और थोड़े से मखाने हैं जो कि मैंने सेवइयों में इस तरीके से डाल के रख दिया है। तो अब आ जाते हैं हम लोग दूध की तरफ। तो दूध में सबसे पहले हमें स्वाद अनुसार चीनी ऐड करना है। आप अपने मीठे के अनुसार इसमें चीनी मिला सकते हैं, किसी को ज़्यादा पसंद होता है किसी को कम। तो यहाँ लगभग मैंने एक कटोरी चीनी मिलाई है, सबसे छोटी वाली जो कटोरी नहीं होती उसी से। और जो हमने मेवे काट के रखे थे वो यहाँ पे हम लोग मिला देंगे। तो किशमिश को छोड़ के मैं यहाँ जो नट्स हैं, काजू बादाम गड़ी काट के रखा हुआ था, तो थोड़े बड़े साइज़ में मैंने काटा हुआ था क्योंकि मुंह में आता है ना तो थोड़ा सा अच्छा लगता है बच्चों को। और यहाँ पे किशमिश है, इसको हमें लास्ट में डालना है जब हमारी सेवई पक जाएगी अच्छे से। तो इसके बाद इस और इसके बाद मैंने सेवैया डाल दिया था और धीमे आंच पे पकने दिया था। तो यहाँ पे इस तरीके से हमारी सेवई बन के हो गई है रेडी। मैं चला के दिखाती हूँ। फुल क्रीम वाला दूध आपको यूज़ करना है जब भी सेवई बनाइए या खीर बनाइए। और लास्ट में थोड़े से केसर मैंने डाल दिया, जिस वजह से थोड़ा सा लाइट ऑरेंज कलर का लुक आपको आ रहा है हल्का हल्का, तो बहुत ही यम्मी लगता है और टेस्ट भी बढ़ जाता है केसर डालने से। तो यहाँ पे चल रही है पेंटिंग का काम। जी हाँ, जो कि आपको दिखा था ना, जो सामने वाला फ्रंट वाला दीवार था, कुछ दिन मैंने पहले शेयर किया था कि इसमें मैंने रेड कलर से इस दीवार को चेंज कर दिया। इसके बाद फिर ये डिसाइड किया हम लोग कि चलो अब हम लोग इस पर डिज़ाइन भी करते हैं, जो स्लेटिंग डिज़ाइन आता नहीं है वॉल के लिए, तो वही वाला तो हम लोग मार्केट गए थे तो डिज़ाइन ले करके आए थे और फिर हम लोगों ने खुद से इस पर डिज़ाइन करने लगे। खुद से हम लोगों ने बनाया, हमने कहा कि खुद से करके देखते हैं। वैसे तो डिज़ाइन अगर आपको wall design बनवानी रहती है तो स्केल आता है, आप उसके लिए मतलब आ, वर्कर भी होते हैं बनाने के लिए, आप उनसे भी बनवा सकते हैं, अदरवाइज़ आप खुद से भी ट्राई करना चाहिए। तो ये कह रहे थे हम लोग खुद से ट्राई करेंगे, देखेंगे कैसा बनता है। तो यहाँ पे हम लोग वही wall design कर रहे हैं। तो यहाँ पे पेंट लिए हैं गोल्डन कलर का और स्लेटिंग लिया है हमने डिज़ाइन जो होती है, और एक ब्रश लिया है जो कि इस तरीका रोलिंग ब्रश होता है, ब्रश होता है जिससे ये डिज़ाइन पेंट की जाती है। तो इस इस तरीके से मैं अपने हस्बैंड के साथ हेल्प करा रही हूँ, दोनों लोग मिल के ये wall design पेंटिंग कर रहे हैं यहाँ पे। पहले सोचे थे कि सिंपल रहने देते हैं, ठीक है, लेकिन फिर हमने सोचा कि नहीं सिंपल नहीं अच्छा लग रहा है, इस पर गोल्डन डिज़ाइन डालना चाहिए, बहुत अच्छा लगेगा लुक। फिर ये हुआ कि डिज़ाइन कैसे बनेगा, तो हम लोग गए मार्केट से डिज़ाइन ले कर के आए। उसके बाद फिर हम लोगों ने कहा खुद से ट्राई करते हैं, और इन्होंने भी कहा कि खुद से करते हैं, देखते हैं कैसा बनता है। अगर ख़राब बनेगा तो भी क्या यार, रहना हम ही लोगों को है ना, तो किसी चीज़ को डरने से अच्छा उसे ट्राई करना। तो इस तरीके से आपको डिज़ाइन रखना है और गोल्डन पेंट जो होता है सिमर वाला, इसको आपको इस तरीके रोलिंग ब्रश पे लगा लेना है। उस डिज़ाइन के ऊपर आपको इस तरीके से चलाना है और फिर अच्छे से आपको पेंट जो ये डिज़ाइन दिया रहता है ना, जैसे आप लोग आलेखन बनाते हैं, अगर आप wall design मार्केट में पेंट की शॉप पे मांगेंगे तो आपको मिल जाएगा इजीली, और लगभग ये दो से ढाई सौ रुपये के रेंज में आपको मिलता है। और ब्रश अगर आप लेना चाहते हैं तो डेढ़ सौ से दो सौ रुपये में ये वाला ब्रश आता है, और लोकल मार्केट से आप लेते हैं तो सौ रुपये में इजीली मिल जाता है ये वाला ब्रश जो रोलिंग ब्रश है। उसके बाद आपको गोल्डन पेंट लेना है। पेंट का रेंज अलग अलग रहता है, आप हाई रेंज में भी ले सकते हैं, लो रेंज में भी। तो गोल्डन सिमर पेंट है, इस तरीके से आपको पेंट ब्रश में लेना और इस तरीके से आपको स्लेटिंग डिज़ाइन के ऊपर लगाना और आपको डिज़ाइन हटा लेनी है। तो कुछ इस तरीके का आपके सामने डिज़ाइन दिख रहा है। तो इस तरीके से हमने सारे दीवार पे किया, और यहाँ पे जो सामने वाला फ्रंट जो था दीवार, उसको कलर करने के बाद इस पे भी सूख गया था जब ये वाली दीवार, तो इस पे भी इन्होंने ये वाली डिज़ाइन कहा कि हाफ दीवार पे बना देते हैं, अच्छा लगेगा। तो मैं अपने हस्बैंड के साथ लगी हुई थी और पूरा घर मेरा फैला हुआ था। और ये हम लोग सुबह से लग गए थे। इतना पूरा डिज़ाइन बनाने में मैं आपको बताऊँ ढाई से तीन घंटा लगता है, मान के चलिए। और आप दूर दूरी में बना सकते हैं, पास पास में भी डिज़ाइन बना सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। तो ढाई से तीन घंटा लगा था। और एक किचन का काम मैं नहीं कर पाई थी आज। मेरी मतलब मैंने सेवई बनाने के बाद जो लंच था वो मेरी ननद ने बनाया था, बाकी मैं और मेरे पति इसी में लगे हुए थे क्योंकि तो उसके बाद हम लोग किचन में आ जाते हैं और यहाँ पे रात के डिनर की तैयारी हो रही है। रात के साढ़े सात बज रहे हैं। मैंने सोचा चलो डिनर बना लेते हैं। तो सिंपल तरीके से आज शिमला मिर्च आलू को यहाँ पे मैंने तैयारी करके रखा है, काट के रख दिया है। तो कढ़ाई पे हम लोग दो चम्मच सरसों का तेल लेंगे, जीरा डालेंगे, डायरेक्ट मैंने रात में वीडियो किचन से शूट कर लिया, बहुत थक गए थे हम लोग, इसलिए मैं आगे कंटिन्यू नहीं रख पाई थी वीडियो। तो यहाँ पे मिर्चा लहसुन का आपको तड़का डालना है। जब तड़का आपका अच्छे से हो जाएगा तो उसमें आपको प्याज डाल देना है और प्याज को भुनना है। तो मैं ये एक चीज़ बोलना चाहूँगी यहाँ पे कि देखिए कोई भी चीज़ ट्राई करना चाहिए घर में। तो हमने खुद से किया अपने घर में इस दिवाली में ये wall design. आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पे जब हमारा प्याज अच्छे से भुन जाएगा तो उसमें हमें मिलाना है हल्दी। तो आज बहुत सिंपल तरीके से भुजिया जो शिमला मिर्च आलू की सब्ज़ी होती है ना, वो मैं बता रही हूँ। ये मैंने तीसरी बार बनाया और मुझे इतना अच्छा लगा, मैंने कहा शेयर करते ये वाला वीडियो। तो यहाँ मैंने एक चम्मच गरम मसाला डाला है, ये कि हम लोगों ने खुद पीसा हुआ है घर पे खड़े गरम मसाले ला करके खुद बना के रखा हुआ है ये गरम मसाला। आप भी इस तरीके से कर सकते हैं, नहीं तो कोई भी गरम मसाला पाउच जो आता है आप उसे यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद मसाले को डालने के बाद आपको अच्छे से चलाना है सब्जी को, जो सॉरी प्याज को आपको भुनना है मसाले के साथ। इसके बाद आपको जब हमारा मसाला अच्छे से भुन जाएगा तो इसमें आपको आलू और शिमला मिर्च जो आपने काट के रखा है, साइज़ आप अपने इच्छा अनुसार रख सकते हैं आलू और शिमला मिर्च का, तो उसको डाल देना है। इसके बाद इसको अच्छे से चलाना है। इसके बाद आपको इसमें ऐड करना है, जी हाँ, नमक स्वाद अनुसार। तो यहाँ पे मैं बता रही हूँ आपको कि यहाँ पे मैं पानी नहीं डालूँगी शिमला मिर्च और आलू की सब्ज़ी में, केवल नमक डालने के बाद मैं इसको अच्छे से चला करके बीच में ढक दूँगी और बीच बीच में मैं चलाती रहूँगी। तो जब भी कभी भुजिया सब्ज़ी बनाना रहता है ना तो बीच में ढक दो, फिर बीच बीच में ढकने के बाद खोल के चलाना पड़ता है, कंटिन्यू ढक के नहीं पका सकते हैं। तो उस तरीके से मैं बीच में चलाती रहूँगी। ये थर्टी मिनट्स में आपकी ये सब्ज़ी जो होती है ना बन के हो जाती है रेडी। दूसरी तरफ मैं आटा लगा लूँगी। तो यहाँ मैंने आटा ले रखा है परात में ढेर सारा। आज मैंने आटा पिसा के ये लाए थे ना तो ख़त्म हो गया था, तो इसी परात में ढेर सारा आटा करके मैं डिब्बे में रख रही थी, तो इस वजह से परात में पूरा फैला हुआ है आटा, माइंड मत करिएगा। और जो बच गया था आटा उसको मैं सानने लग गई थी यहाँ पे, तो फटाफट से आटा लगा लेंगे। तो ये रहेगा आज रात का हमारा डिनर, शिमला मिर्च आलू भुजिया की सब्ज़ी। और यहाँ हमारी सब्ज़ी बन के हो गई रेडी। बहुत टेस्टी लगती है, बहुत यम्मी लगती है। आप लोग ज़रूर इस तरीके से बना के ट्राई करिएगा। तो बन तो गई है सब्ज़ी, लेकिन मैं टमाटर डालना भूल गई थी, तो लास्ट में मैं इस तरीके से होल कर दूँगी सब्ज़ी में और जो टमाटर चॉप करके रखा था वो डाल देंगे हम लोग। फिर इसको ढक के लगभग पाँच मिनट पकने देंगे और हमारा टमाटर अच्छे से गल जाएगा, तो उसको चला लेंगे, फिर हमारा सब्ज़ी फाइनली बन के हो जाएगा रेडी। तो इस तरीके से शिमला मिर्च आलू की सब्ज़ी आप भी बनाइए और लुत्फ़ उठाइए। दूसरी तरफ मैं बना लूँगी गर्मा गर्म रोटियाँ घी के साथ। तो आज आलू शिमला मिर्च आलू की सब्ज़ी और रोटी घी वाली, ये रहेगा हमारा आज रात का डिनर।
तो हो गई है नेक्स्ट सुबह और यहाँ पे चल रहा है आज बाहर पीछे साइड का काम, जो गार्डनिंग वगैरह का, क्यारी वगैरह बनाने का है प्लान और थोड़ा सा साफ़ सफ़ाई का, क्योंकि दिवाली चल रही है और दिवाली में साफ़ सफ़ाई होती है हर घरों में। तो यहाँ पे ये चल रहा है। तो चलिए इसी के साथ आज की वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं और हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye everyone.